Hi friends, welcome to my channel MediHut and आज हम बात करने वाले हैं Bilasure M Kid Syrup के बारे में। क्या इसके यूज़ है, क्या डोज है एंड क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लें एंड सब्सक्राइब भी कर लें। सब्सक्राइब ज़रूर कर लें क्योंकि आप में से नाइन्टी परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट लोग ऐसे हैं जो वीडियो को तो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो आज हम बात करने वाले हैं Bilasure M Kid Syrup के बारे में, जो कि इसका ब्रांड नेम है। अगर हम कंपनी की बात करें तो ये सन फार्मा कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि इंडिया की अभी प्रेजेंट टाइम में नंबर वन कंपनी है। और हम बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, यानी इसके अंदर साल्ट क्या क्या पाए जाते हैं। तो एक तो इसके अंदर bilastine पाया जाता है जो कि टेन मिलीग्राम में पाया जाता है, और montelukast पाया जाता है जो कि फोर मिलीग्राम में पाया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी एमआरपी के बारे में। ये आपको मार्केट में एक सौ चौबीस रुपये में मिल जाएगा, जो कि आपको साठ एम एल की शीशी मिल जाती है। किसी भी मेडिकल स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि सबसे अच्छी कंपनी है इंडिया की, तो आसानी से आपको किसी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसकी यूज़ के बारे में, किसका यूज़ डॉक्टर किन किन सिचुएशन में करता है। तो इसका यूज़ जो है एलर्जिक कंडीशन, जैसे जुकाम हो जाना या आँख से पानी आना, नाक जाम हो जाना, सर्दी खांसी जुकाम या खुजली या रैशेस से हो जाते हैं शरीर पर, उन सब समस्याओं में इसका यूज़ डॉक्टर कर सकता है। अब हम बात करते हैं जो इसके अंदर bilastine पाया जाता है साल्ट, इसका मेन वर्क क्या होता है। तो bilastine जो है ये एक एंटी हिस्टामिन क्लास की ड्रग है, जो कि एलर्जिक लक्षणों को रोकने में काम में आती है। हमारे शरीर के अंदर एक हिस्टामिन नामक केमिकल सब्सटेंस होता है जो कि रिलीज़ होता रहता है, जिससे क्या होता है जुकाम हो जाता है या आँख से पानी आता है या नाक जाम हो जाती है। तो bilastine क्या करता है, ये हिस्टामिन को जाकर ब्लॉक कर देता है, जिससे हमारी आँख में पानी आना या सर्दी जुकाम इन सब चीज़ों में आराम मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके अंदर जो montelukast पाया जाता है इसका क्या काम है। ये ज़्यादातर बात करते हैं ब्लास्ट montelukast के बारे में। इसका ज़्यादातर डॉक्टर अस्थमा वाले पेशेंट में करता है। अस्थमा वाले पेशेंट में कभी-कभी क्या होता है कि उन पेशेंटों को सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उन सब समस्याओं में इसका यूज़ किया जाता है। montelukast जो है ये ज़्यादातर सीजनल एलर्जी जैसे स्नीजिंग, ईचनेस या नाक से पानी बह रहा है, उन सब समस्याओं में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं।
इसके कोई इतने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, केवल साइड इफ़ेक्ट जब देखे गए या तो आपने इसको ज़्यादा मात्रा में दे दी हो या गलत तरीके से आपने इसको पिला दी हो। तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे कि वोमिटिंग हो सकती है बच्चे को, या हेडेक हो सकता है, या कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, या नोज़िया भी हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसकी डोज़ कितनी कितनी लेनी चाहिए। डोज़ का हिसाब जो है ये डेढ़ साल से ऊपर वाले बच्चों को ही चलता है, वो भी उनके according to age and according to weight. वैसे जनरली डॉक्टर अगर आपके बच्चे का वज़न ठीक है और वो पाँच या छः साल का है तो उसके अंदर डॉक्टर चार चार एम एल सुबह शाम दे सकता है। पर आप जब भी एक बार इस दवाई को लें तो पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें एंड उसके बाद ही आप ये लें। I hope you like this video. Thank you for watching this video.